पुलिस की पिटाई से यूवक की मौत चनपद एटावा में जस्मंत नंगार थानचेतर के खेला बुज़ुर्ग गाउं के निवासी नितिन कुमार और फिन नीतु पोत्र भोलानाथ जाटब को गद गुरुबार को थाना पुलिस एक तैरीर के आधर पर पकड़ कर थाने ले गई सुकुरबार को सामकाल पुलिस ने नीतु के परवार को खबर दी कि उसकी हालत खराब है ले जाओ इस पर उसके परवारे जन थाने से नीतु को ले आए और सीडे सेंपई पीजियाई ले गए बहाँ से उसको आगरा रेफर कर दिया गया क्योंकि उसकी हालत गंबेर थी इसके बाद आगरा में इलाज के दौरान उसने दम तोड़ दिया सनी बार सुबह आगरा सी लोटते समय परजनों ने हाईवे की किनारी उसका सब रख कर धरना सुरू कर दिया और अधकारियों को बुलाने की मांग करने लगे इसका पता चलते ही पुलिस के हाथ पाँ फूल गए और वह आनन फानन में मोगे पर पहुँचकार मामले को रफा दफा करने में जुट गई आपको बताते चलें कि 32 बर्स ये म्रत्यक नीतू दलित जाती का है और आरोप लगाए जा रहे हैं कि पुलिस ने उसे टॉर्चर किया था जिससे उसकी हालात बिगड़ गई परवारी जनुद्वार बुजूर्ग के बाहर हावे पर धरने पर बैट जाने के बाद आजपास के गाउं के लोग भी बहाँ पर जमा हो गए आपको बताते चलें कि पुलिस काफी देर तक उन्हें समझाने और मामले को खतम करने में लगी देई जब मामला खतम होते हुए नहीं दिखाई दिया तो पुलिस ने जबरन सब को अपने कबजिंग लिया और गाड़े में रखकार इतावा के लिए रबाना हो गई पर णाउ आप अको आपके पुलिस कब ले गई थी सच्छाद को पषोण अपर सोफके जब लेगाई टेक लिए अम पर ने में पर थाने में आप अपने आपके तेके बुलाये गया था कुलाएगा था आप कहुंगे पुलीश की जन चली कहा है रहिए पारोप है कि पुलीस ने मारा झान चली कही है लगाव, आप गटना बताया तो मुझे नहीं जानकारी कि पाँचा जहां पर पुस्पांजरी आगरामी लेके गए थे उचागर के बच्चा जुआ दोबादी वद्वादी कि बात गोसे तरती है इस इलाज नहीं हो पाया डाकरों ने दूर देखर के यह गए कर दो कर दो कर दो